Okay, तो let us start with the question of double column, जिसमें हम लोग टाइप 1 देख रहे हैं। टाइप 1 में हम लोग स्टडी कर रहे हैं cash column and bank column. Okay, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ओपनिंग बैलेंस दी गई है। Opening balance as on 1 April दिया है। कैश की बैलेंस है आपकी 60,000 और बैंक की बैलेंस है आपकी 30,000। तो ओपनिंग बैलेंस असेट्स है तो ओपनिंग बैलेंस बटा वैसे डेबिट में आएगा। तो 1 April balance brought down, cash कितना है हमारा 30,000, नहीं कैश हमारा 60,000 है, कैश इन हैंड 60,000 है एंड बैंक बैलेंस है हमारा, छोटे लिख लेते हैं 30,000 एंड 30,000। चलो नेक्स्ट क्या बोला है, 2 अप्रैल को goods sold to Ram and cheque received of 70,000। Okay, good sale हुए लेकिन यहाँ पे कैश सेल नहीं हुआ है, यहाँ पे बैंक सेल हुआ है, यानी कि पेमेंट हुई है, ऑन the spot payment हुई है लेकिन चेक के थ्रू हुई है। किसके थ्रू हुई है पेमेंट? तो चेक के थ्रू हुई है। तो यहाँ पे क्या होगा, आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा कि कैश बैलेंस बढ़ेगा? सब बैंक बैलेंस बढ़ेगा। तो यहाँ पे आएगा आपका second fourth sales account, sale account. यहाँ पे कैश में कुछ नहीं आएगा, चेक से सेल हुआ तो 70,000 आएगा। Is it clear? आगे बढ़ते हैं। 3rd of April salary paid ₹20,000। यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं किया है कि इन्होंने कैश में की है या बैंक में किया, तो बाय डिफॉल्ट आपको क्या कंसिडर करना है, कैश में कंसिडर करना है। ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। सैलरी पेड, तो डेट क्या है हमारी सैलरी पेड की, 3/4 3/4 सैलरी। तो बाय डिफॉल्ट हम कैश पकड़ेंगे तो कैश में लिख देता हूँ 20,000, बैंक में कोई एंट्री नहीं आएगी। ठीक है, 5th of April क्या बोला है, पेड रेंट बाय चेक। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मेंशन किया है उन्होंने कि भाई हम लोग पेमेंट कर रहे हैं लेकिन हम लोग पेमेंट चेक के थ्रू कर रहे हैं, यानी कि बैंक के थ्रू कर रहे हैं। तो क्या होगा एंट्री, 5th of 4 में आपके एंट्री होगी। अब अरे बाप रे, यहाँ पे मैंने लिखा ही नहीं, तो debit cash book and credit balance. तो क्रेडिट साइड में आके हम लोग लिखेंगे रेंट। कितना रेंट पे किया है हम लोग ने? सर रेंट पे किया है 25,000। सो कैश बुक 0 आएगा, बैंक में आएगा 25,000। Is it clear? आगे बढ़ते हैं, rent account, salary account, rent account. चलो तो ये हो गया, ये हो गया, ये भी हो गया। गुड्स परचेस ₹20,000। देखो यहाँ पे क्या बोला है, goods purchase ₹20,000, paid 8,000 from bank and balance in cash. यहाँ पे आपको बोला है कि सर 20,000 का हमने गुड्स खरीदा है लेकिन पेमेंट दो हिस्सों में की है और दोनों हिस्सों हिस्से क्या है कि 8,000 जो था हमारा वह हमने बैंक में से पे किया और कैश में से बचा हुआ पे किया। तो 8,000 आपने बैंक से पे किया तो कैश में आपने बटे हुए से 12,000 पेमेंट किया रहेगा। तो बटा हुआ पेमेंट है तो यहाँ पे परचेस की एंट्री आएगी, purchase to cash and bank आएगा। तो यहाँ पे आएगा आपका 10th of April purchase account. Is it clear? Purchase account आ गया, परचेस अकाउंट में आएगा, लेकिन कैश में कितनी फिगर्स जाएगी, 12,000 जाएगी और बैंक में आपकी फिगर्स जाएगी 8,000। Is it clear? चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक क्लियर है? चलो ये भी हो गया, ये भी हो गया। अमाउंट डिपॉजिटेड इनटू बैंक, देखो यहाँ पे आ गया आपकी कॉन्ट्रा एंट्री। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कैश एंड बैंक जब आप double column बनाओगे तो यहाँ पे आएगा आपका कॉन्ट्रा इफेक्ट गिरेगा। क्या गिरेगा? कॉन्ट्रा इफेक्ट, जो कि मैंने बताया था कि ऐसा सी करके उसको सर्कल करना होता है, उसको हम लोग बोल रहे हैं कॉन्ट्रा एंट्री। तो यहाँ पे क्या हुआ है देखो, अब जब बोले उन्होंने बोला है अमाउंट डिपॉजिटेड इनटू बैंक, तो आप सिंपली पहले तो जनरल एंट्री मार लो। डिपॉजिट की जनरल एंट्री क्या होती है? तो डिपॉजिट की जनरल एंट्री होती है बैंक टू कैश, क्योंकि कैश बैलेंस कम हुआ है, बैंक बैलेंस बढ़ रहा है, तो बैंक टू कैश आपकी जनरल एंट्री आ जाएगी, सिंपल एज that. ठीक है, तो यहाँ पे आपको अभी सोचना है सर अगर कैश कम हुआ है तो यहाँ पे पेमेंट हुई है, तो यहाँ पे आके हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे आके हम लोग लिखेंगे बैंक। ठीक है, लेकिन अमाउंट किस कॉलम में लिखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों ये, यहाँ पे आप डेफिनेटली गलती करने वाले हो। यहाँ पे आके हम लिखेंगे बैंक अकाउंट, लेकिन जो अमाउंट रहेगी 500 रुपीज़ की जो अमाउंट है वो आपकी आएगी कैश कॉलम में। ये ट्रांजैक्शन कौन से तारीख को हुई है, 12/4 को हुई है। और सेम अभी देखो ये बैंक में डेबिट की कैश डेबिट में था, इसके लिए डेबिट में क्रेडिट में गई इफेक्ट, क्रेडिट में थी तो क्रेडिट में इफेक्ट गई। अभी बैंक डेबिट में है तो डेबिट में भी इफेक्ट गिरेगी, लेकिन उसमें आएगा कैश, तो यहाँ पे आएगा आपका 12/4 कैश। ओके, सो कैश आएगा यहाँ पे, और यहाँ पे बैंक कॉलम में आप आके लिखोगे 5000। गलती से मैंने 500 बोल दिया था, एक्चुअली उसकी अमाउंट है 5000 रुपीज़। तो ये 5000 यहाँ पे भी मैंने करेक्शन कर दिया और यहाँ पे भी लिखते समय 5000 लिख दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे उन्होंने क्या बोला है देखो, withdraw from amount withdraw from. अब एक और इंपॉर्टेंट चीज, अब ये कॉन्ट्रा एंट्री थी, ये कॉन्ट्रा एंट्री थी ना, तो यहाँ पे आपको आके लिखना पड़ेगा सी और यहाँ पे भी आपको लिखना पड़ेगा सी। ये इसका मतलब होता है कि ये कॉन्ट्रा एंट्री है। Clear? Amount withdraw from bank for personal use rupees 1000 rupees.
ओके, क्या बोला इन्होंने कि सर पर्सनल यूज के लिए हम लोग ने विड्रॉ किया है, तो विड्रॉ किया है 1000 रुपीज़ विड्रॉ किया है। तो चलो विड्रॉ की एंट्री क्या गिरेगी, तो विड्रॉ किया पर्सनल यूज के लिए, तो बैंक बैलेंस तो बटे हुए से कम हुआ रहेगा, तो बैंक में से कम हुआ तो यहाँ पे आप पेमेंट करोगे 15/4 को। सर ड्राइंग्स क्या करके, पर्सनल यूज मतलब क्या होता है, ड्राइंग्स होता है, ड्राइंग अकाउंट में आपका पेमेंट होगा। फिगर्स आएंगे सर, बैंक से गई है, बैंक से हुआ है ना, विड्रॉ फ्रॉम बैंक, ओके, तो 1000 रुपीज़। क्लियर है। आगे वो देखते हैं credit purchase. Sir credit purchase, credit purchase यहाँ पे कोई कैश का ट्रांजैक्शन तो हुआ ही नहीं है। कैश का ट्रांजैक्शन हुआ है कि यहाँ पे नहीं हुआ है, कैश का ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है, तो आपका यहाँ पे कोई इफेक्ट गिरेगा ही नहीं, क्योंकि क्रेडिट परचेस बोला है ना। अगर हाँ कैश परचेस होता या फिर पेमेंट अपने बैंक से की होती तो उसका इफेक्ट यहाँ पे गिरता था। तो यहाँ पे जो 20/4 की जो एंट्री है यहाँ पे, हाँ, तो यहाँ पे गिरेगी नहीं। क्लियर है। तो क्रेडिट परचेस की आपकी एंट्री नहीं आएगी। क्रेडिटर को जब पे करेंगे हम तब उसकी एंट्री यहाँ पे देखने मिलेगी। जैसे कि 22 अप्रैल में आपको पेमेंट किए, आपने पेमेंट किए क्रेडिटर को, कितने पेमेंट किए, 28,000 रुपीज़ पे किए। एक्चुअली पे कितना करना था सर, एक्चुअली हमको 30,000 ही पे करना था, लेकिन हमने उसको 28,000 इन फुल सेटलमेंट पे कर दिया। तो चलो इफेक्ट्स देते उसके, ज़रा लाइंस बढ़ा देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका डेट क्या है, 22/4 paid to creditor, oh paid to creditor, figures आ जाएंगे 28,000 in full settlement from bank. Bank से पेमेंट हुई है तो कैश में तो इफेक्ट गिरेगा नहीं, तो 28,000 यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, लास्ट में क्या बोला उन्होंने, कैश सेल्स, कैश सेल हुआ है मतलब कि आपने कुछ चीज़ें बेची है और उसके जगह पे आपको कैश आया है, तो यहाँ पे आएगा आपका सेल हुआ है, तो डेट क्या है 25/4 सेल्स। ठीक है, तो कैश में इफेक्ट गिरा है, कैश में कितना है amount 30,000। Amount deposited into bank, वापस से आई एंट्री कि भाई सर हमने कैश डिपॉजिट किया, कहाँ डिपॉजिट किया, बैंक में डिपॉजिट किया। तो आप एंट्री पास करोगे तो वापस सेम एंट्री गिरेगी, bank to cash, right. So दोनों साइड आएगी 26 अप्रैल, 26, ठीक है, यहाँ पे आएगा आपका कैश अकाउंट और बैंक में आप जाके लिखोगे कितना डिपॉजिट हुआ है 50,000, और यहाँ पे आएगा आपका बैंक अकाउंट और यहाँ पे आप आके लिखोगे इसमें कैश में कितना आएगा फिगर 50,000।
Is it clear? तो चलो अभी टैली करते हैं इन लोग का, कौन सी साइड ज़्यादा है सर? डेबिट साइड ज़्यादा दिख रही है मुझे, तो डेबिट साइड की फिगर्स टोटल करो। तो डेबिट साइड के आप जब फिगर्स टोटल करोगे तो आपको फिगर्स आएंगे 30 70 1 1,55,000 आ रहा है इधर, बैंक की फिगर्स आ रही है मुझे, और कैश की फिगर्स आ रही है 90,000। वही हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं 90,000 और 1,55,000। क्लियर है? बैलेंस कितना बच रहा है at the end of the year balance, sorry at the end of the month, month के एंड में बैलेंस जो बच रहा है वो हम लोग कैलकुलेट करते हैं। इसकी टोटल 55 के समवेयर अराउंड 3,000 रुपीज़ की फिगर्स बच रही है। ओके, बैलेंस कैरिड डाउन, तो ये माइनस करने के बाद, ये माइनस करने के बाद by it remaining to 93,000। Okay, so ये हमारी फिगर्स है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैश कॉलम, देखो सब सिंपल है, जो आपने सिंपल में किया था, सिंगल कॉलम में किया था, वही आपको अभी double column में करना है। सिर्फ आपको ये चीज़ याद रखनी है कि कहाँ पे आपको कॉन्ट्रा एंट्री आ रही है, कहाँ पे आपकी डबल इफेक्ट गिर रहे है, या फिर कहाँ पे आपको कैश में इफेक्ट देना है, कहाँ पे आपको बैंक में इफेक्ट देना है, कहाँ पे आपको डबल इफेक्ट देना है। डबल इफेक्ट यानी कि जैसे कि आपने यहाँ पे देखा कि पेमेंट करते समय आधा पेमेंट हमने बैंक से किया और आधा पेमेंट हमने कैश से किया। तो बस उतना ही आपको ध्यान देना है, क्योंकि कैश और बैंक के अकाउंटिंग रूल्स सेम ही है, क्योंकि दोनों भी हमारे लिए असेट्स है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, कोई भी डाउट रहेगा तो मैं आपको डाउट क्लियर करने का ट्राई करूंगा। और अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे ट्रिपल कॉलम कैसे सॉल्व किया जाता है।